Hello everyone, very good morning to all of you. आज के दिन की शुरुआत करेंगे 13 जनवरी 2024 के CurrentAffairs के साथ। और CurrentAffairs की पीडीएफ Static GK के साथ आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दिया हुआ है। सबसे पहले बात करेंगे कल के क्वेश्चन की। मैंने आपसे सवाल यह पूछा था कि यह कौन सा इनमें से न्यूज़पेपर है जिसकी स्थापना सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा करी गई थी। तो दरअसल इसका सही आंसर है यह है द बंगाली। क्या नाम है इसका? The Bengali newspaper. काफी सारे स्टूडेंट ने सही आंसर दिया है। अब देखिए ये स्टूडेंट, ये जो क्वेश्चन है ये आपको कंफ्यूज कर सकता है कई बार। उसका कारण क्या है समझाता हूं आपको। द बंगाली न्यूज़पेपर जो है इसकी स्थापना सर्वप्रथम अठारह सौ बासठ में करी गई थी, 1862 में, और जिसके द्वारा इसकी स्थापना करी गई थी ये है गिरीश चंद्र घोष। क्या नाम है? गिरीश चंद्र घोष। अब आप कहोगे सर फिर यहां पर क्यों लिखा हुआ है कि इसकी स्थापना सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने करी थी? उसका मतलब आपको समझाता हूं। दरअसल इसके संस्थापक अठारह सौ बासठ में जीसी घोष हैं, लेकिन आगे चल के द बंगाली के मेन एडिटर के रूप में सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने सर्व किया है। और सुरेंद्र नाथ बनर्जी आगे चल के एक बड़े क्रांतिकारी नेता भी बने। इस वजह से द बंगाली न्यूज़पेपर सुरेंद्र नाथ बनर्जी के नाम से जाना जाने लगा था एक टाइम के बाद। आपको बता दूं ये जो न्यूज़पेपर है ये अंग्रेजी भाषा में था और कलकत्ता से प्रकाशित किया जाता था। 1890 से लेकर 1910 तक, मतलब इन दो दशकों में ये अंग्रेजी भाषा का सबसे ज्यादा सर्कुलेट होने वाला भारत का न्यूज़पेपर था। उम्मीद करता हूं अब आप ये फैक्ट ध्यान रखोगे। जब भी आपको इस तरीके का क्वेश्चन मिलेगा तो वहां पर सुरेंद्रनाथ बनर्जी या जीसी घोष में से कोई एक ही आपको ऑप्शन में मिलेगा, और अगर दोनों आपको ऑप्शन में मिल जाए तब आपको जीसी घोष के साथ जाना है, और अगर जीसी घोष ना हो ऑप्शन में तो फिर Surendra Nath Banerjee will be the right answer. और एस एन बनर्जी ने 1905 में स्वदेशी आंदोलन भी भारत में चलाया था कलकत्ता के टाउन हॉल से। अब शुरू करते हैं आज के CurrentAffairs। आईआईटी मद्रास ने फैसला लिया है कि ये कौन सा देश है जहां पर नया कैंपस खोलेंगे। तो आईआईटी मद्रास अपना एक नया कैंपस खोलने जा रहा है श्रीलंका के अंदर, और श्रीलंका का एक शहर है जिसको बोलते हैं कैंडी, जहां पर ये एक नया परिसर खोलेंगे। ध्यान रखिए अभी कुछ टाइम पहले आईआईटी दिल्ली ने अपना नया कैंपस कहाँ खोला है, तो इन्होंने यूएई के अंदर अबू धाबी में अपना नया कैंपस खोला है। ये जो आईआईटी मद्रास का कैंपस होगा इसकी मदद से श्रीलंका के अंदर हायर एजुकेशन प्रोवाइड करी जाएगी। ध्यान रखिए भारत सरकार कई सारे ऐसे कंट्रीज हैं जिनके साथ हायर एजुकेशन को लेकर पैक्ट साइन कर चुकी हैं, और जो आईआईटीज हैं they are not only in India, even across the world they are one of the best institute on overseas basis. और श्रीलंका में अगर बात करें तो यहाँ पे प्रधानमंत्री कौन है? दिनेश गुणवर्धने। यहाँ के राष्ट्रपति हैं रेनिल विक्रमसिंघे। श्रीलंका की दो कैपिटल हैं, जयवर्धने कोट्टे और कोलंबो।
नितिन जयराम गडकरी, जो कि आप सभी को पता है परिवहन मंत्रालय संभालते हैं मोदी सरकार में, और अभी हाल ही में इनके द्वारा पंजाब के अंदर 4000 करोड़ की मदद से कितने हाईवे प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए गए हैं। तो नितिन गडकरी ने टोटल 29 हाईवे प्रोजेक्ट लॉन्च किए हैं पंजाब के अंदर, और ये जो 29 हाईवे हैं ये 4000 करोड़ की मदद से बनाए जाएँगे। और इसकी खास बात यह है कि इसमें से जो न्यूज़ में ज़्यादा चल रहा है, लुधियाना से लेकर लदोवाल का जो बाईपास है वो इसमें बनेगा। इसके अलावा फिरोजपुर बाईपास के रास्ते पर होशियारपुर से लेकर फागवारा तक जाने वाला रास्ता जो कि जलंधर की तरफ मुड़ता है, ये भी इसमें आता है। पंजाब में इस टाइम पे आम आदमी पार्टी की सरकार है, यहाँ के मुख्यमंत्री हैं भगवंत मान, और पंजाब के गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। क्या आप बता सकते हो नितिन गडकरी की कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? तो इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है नागपुर। क्या है? नागपुर। अभी हाल ही में भूटान में प्रधानमंत्री पद के लिए जो इलेक्शन हुए ये किसने जीत लिए हैं, और ये दूसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं भूटान के। तो जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं ये है शेरिंग तोबगे। क्या नाम है? शेरिंग तोबगे। और ये लगातार री इलेक्ट नहीं हुए हैं, मतलब इससे पहले इन्होंने 2013 से लेकर 18 तक भूटान के प्रधानमंत्री के रूप में सर्व किया। फिर 2018 में लोटे शेरिंग प्रधानमंत्री बने और इनका कार्यकाल 2023 नवंबर तक अभी हाल ही में चला। तब से ये सीट वैकेंट थी। दिसंबर के महीने के 30 दिन के गैप के बाद जनवरी में यहाँ पर इलेक्शन हुए और इलेक्शंस के बाद अभी 10 जनवरी को रिजल्ट आ गया और जिसमें ये पता लगा शेरिंग तोबगे ने एक बार फिर से सरकार बनाई है। तो ये इनका लगातार नहीं है, लेकिन दूसरा कार्यकाल होगा प्रधानमंत्री पद के लिए। और इनकी पार्टी का नाम क्या है? इनकी पार्टी का नाम है पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी। ध्यान रखिएगा, अभी हाल ही में चाड के भी नए प्रधानमंत्री बने हैं। इनका नाम क्या है? सक्सेस मार्सा। क्या नाम है? सक्सेस मार्सा। और अभी कुछ टाइम पहले ही, दो दिन पहले ही मैंने आपको बताया था कि फ्रांस के प्रधानमंत्री कौन डिक्लेयर किए गए हैं, एलिजाबेथ बोर्न को जिन्होंने सक्सीड किया है। तो ये है गैब्राइल एटल। क्या नाम है? गैब्राइल एटल। माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा यह कौन सा इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है जिस इनिशिएटिव के अंतर्गत भारत में टोटल एक लाख सॉफ्टवेयर डेवलपर्स को एआई टेक्नोलॉजी में ट्रेनिंग देगा माइक्रोसॉफ्ट? तो इन्होंने अभी हाल ही में एक नया जो इनिशिएटिव लॉन्च किया है इसका नाम है एआई ओडिसी। एआई ओडिसी के अंतर्गत अक्रॉस द इंडिया माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा जो आईटी प्रोफेशनल्स हैं, स्पेशली जो सॉफ्टवेयर डेवलपर्स हैं, उनको एआई टेक्नोलॉजी में वर्ल्ड क्लास ट्रेनिंग माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएगी। माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना 1975 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन और इसके सीईओ हैं सत्य नडेला। माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना 1975 में बिल गेट्स और पाउल एलन के द्वारा करी गई थी।
अभी हाल ही में चाइना के द्वारा एक नई सैटेलाइट लॉन्च करी गई है, जो कि ब्रह्मांड में जो कॉस्मिक फिनोमेना है, जो कि वायलेंट हो जाता है, मतलब कहने का ये है कि ब्रह्मांड के ऐसे कण जो कि इधर-उधर एक दूसरे से टकराते हैं और जिससे विस्फोट होता है। और कई बार ऐसी भी खबरें आती हैं कि ये अर्थ की तरफ भी आने लगते हैं या फिर अर्थ में अंदर आ जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके के कॉस्मिक फिनोमेना को स्टडी करने के लिए चाइना ने एक नई सैटेलाइट लॉन्च करी है। सैटेलाइट का नाम है आइंस्टीन प्रॉब। क्या नाम है? Einstein probe. और ये जो सैटेलाइट है इसकी खास बात यह है कि इसका वजन 1.45 टन है। एक और इंटरेस्टिंग बात, यह सैटेलाइट जो लॉन्च करी है चाइना ने, इसका जो शेप है ये कमल के फूल जैसा है, पूरा कमल के फूल, और इसमें 12 पेटल्स हैं। ये 12 पेटल्स आइंस्टीन प्रॉब के 12 मॉड्यूल्स को डिफाइन करती हैं। ओके, और इसको जो चाइना ने लॉन्च किया है ये रॉकेट से लॉन्च किया है, और इस रॉकेट का नाम क्या है? ये है मार्च टू सी रॉकेट। इसको शीचांग सैटेलाइट सेंटर से लॉन्च किया गया। और चाइना में इस टाइम पे राष्ट्रपति कौन है? शी जिनपिंग। कौन है? Xi Jinping. क्या बता सकते हो अभी हाल ही में ब्रिक्स में कितने नए देश शामिल हुए हैं? टोटल 5 नए देश शामिल हुए हैं। तो ब्रिक्स में अब देशों की संख्या 5 से दुगनी हो गई है, मतलब पहले 5 देश थे, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, अब इससे बढ़कर सीधे सीधे 10 हो गई है। अभी हाल ही में national human trafficking awareness day कौन से दिन मनाया गया? यह दिवस इसलिए मनाया जाता है कि जो मानव तस्करी है उसको रोका जा सके। तो इस दिवस को मनाया जाता है 11 जनवरी को। दरअसल यह दिवस भारत में नहीं मनाया जाता है, इसको अमेरिका में मनाया जाता है। साल 2007 में अमेरिकी सरकार ने अपने पार्लियामेंट के थ्रू इसको डिक्लेयर किया था कि अब से हर वर्ष national human trafficking awareness day मनाया जाएगा। वैसे क्या आप बता सकते हो हमारे संविधान में मौलिक अधिकारों में यह कौन सा आर्टिकल है जो कि बताता है कि भारत में मानव तस्करी पूरे तरीके से अवैध है? तो यह है आर्टिकल 23। आर्टिकल 20, 23 ये बताता है कि भारत में human trafficking, illegal human trafficking, bonded labouring, ये सारी चीजें पूरे तरीके से अवैध है। और आर्टिकल 24 क्या बताता है? ये बताता है 14 वर्ष के, के बच्चों से आप फैक्ट्रियों में, कारखानों में कार्य नहीं करा सकते हो। अभी हाल ही में भारत की ये पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई हैं जिनको घुड़सवारी के खेल में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रही हैं, इनका नाम है दिव्य कृति सिंह। क्या नाम है? दिव्य कृति सिंह। और मैंने आपको पहले बताया था, करीब 10 से 15 दिन पहले CurrentAffairs में बताया था कि टोटल 26 खिलाड़ी हैं जिनको इस बार अर्जुन पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। इसमें से मोहम्मद शमी भी हैं क्रिकेट के, और भी कई सारे खिलाड़ी हैं, जैसे कि टेबल टेनिस में।
आहिका मुखर्जी हैं। इसके अलावा अगर कबड्डी में देखें तो रितु नेगी को मिला हुआ है। और कबड्डी के एक और खिलाड़ी हैं पवन कुमार, काफ़ी फेमस हैं, इनको भी मिला हुआ है, ठीक है। और हॉकी में भी कई खिलाड़ियों को मिला हुआ है, जैसे कि कृष्ण बहादुर पाठक हो गए, सुशील चानू हो गए, ये कई सारे खिलाड़ी हैं। पूरी लिस्ट मैंने पीडीएफ में आपको दे रखी है, तो आप पीडीएफ से ज़रूर एक बार नज़र मार लीजिएगा ताकि क्वेश्चन किसी के भी बारे में पूछा जाए आपको ध्यान रहे। 2024 का हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट है, हर बार कोई ऐसा पेपर नहीं आज तक गया है जहां पर हेनले पासपोर्ट ना पूछा गया हो। पासपोर्ट इंडेक्सेस में मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपनी पासपोर्ट है ये। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत ने कौन सी रैंक इस बार सिक्योर करी है? पिछले साल चौरासी रैंक थी भारत की, इस बार चार पायदान भारत ऊपर आ गया है, इस बार एटीएथ रैंक भारत ने सिक्योर करी है। और अगर वीज़ा फ्री एंट्री की बात करें तो पहले अगर आपके पास भारत का पासपोर्ट था तो आप 57 कंट्रीज को वीज़ा फ्री एंट्री ले सकते थे, लेकिन अब क्योंकि रैंक सुधर गई है तो अब ये बढ़ के हो गया है 62। अब जिनके पास भारतीय पासपोर्ट है वो दुनिया के बासठ देश बिना पासपोर्ट के घूम सकते, सॉरी बिना वीज़ा के घूम सकते हैं। अब बात करते हैं टॉप पे कौन से कंट्रीज रहे। इस बार ज्वाइंटली पांच देश नंबर वन पे रहे। कौन कौन से? जापान तो पहले से ही नंबर वन पे है, ये रहा। इसके अलावा सिंगापुर भी नंबर वन पे रहा है इस बार, इटली नंबर वन पे रहा है, फ्रांस भी इस बार नंबर वन पे है, और जर्मनी, और एक और देश है आ, स्पेन। तो टोटल ये छह देश हो गए। ये छह देश नंबर वन पे रहे हैं इस बार जिन्होंने टॉप किया है। दूसरे नंबर पे तीन देश रहे हैं, स्वीडन, फिनलैंड और साउथ कोरिया। और तीसरे नंबर पे चार देश रहे हैं, Austria, Ireland, Denmark, Netherland. By the way पूरी लिस्ट आपको मैंने दे रखी है पीडीएफ में, तो एक बार इसे भी देख लीजिएगा। जो ये नंबर वन पे कंट्रीज हैं, इन सभी कंट्रीज के पासपोर्ट के साथ पूरे दुनिया भर के एक सौ चौरानवे देश, मतलब लगभग लगभग आप पूरी दुनिया घूम सकते हो वीजा फ्री, अगर आपके पास Japan, Singapore, Italy, France, Germany या स्पेन में से किसी भी कंट्री का पासपोर्ट है तो। और लोएस्ट परफॉर्मिंग कंट्रीज की अगर बात करें तो सबसे निचले स्तर पर जिसने स्कोर किया है तो एक सौ चौथी रैंक है अफगानिस्तान का वीज़ा सबसे कमज़ोर है। और 103 नंबर पे इनसे कम कमज़ोर है सीरिया का। इसके अलावा 102 नंबर पे इराक रहा, ये भी काफ़ी कमज़ोर वीज़ा है। और इसके बाद 101 नंबर पे पाकिस्तान का वीज़ा रहा है और सौवें नंबर पे यमन का रहा है। तो ये लास्ट के फाइव वो कंट्रीज़ हैं जिनका वीज़े सबसे कमज़ोर है। अच्छा, अगर चाइना की बात करें, क्योंकि पड़ोसी देश काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ देता है, तो चाइना ने एट्टी फिफ्थ रैंक सिक्योर करी है। मतलब इस बार भारत ने चाइना को पछाड़ दिया है।
डायरेक्टर जनरल ऑफ सीआईएसएफ रह चुके हैं शीलवर्धन सिंह। अभी हाल ही में इनको यूपीएससी के मेंबर के रूप में अपॉइंट किया गया है। तो शीलवर्धन सिंह इससे पहले सीआईएसएफ संभाल चुके हैं, अभी ये यूपीएससी के मेंबर के रूप में अपॉइंट किए गए हैं। क्या आप बता सकते हो हमारे संविधान का एक कौन सा आर्टिकल है जो कि ये बताता है कि भारत का राष्ट्रपति यूपीएससी के मेंबर्स को अपॉइंट करता है? तो ये है आर्टिकल 316। 315 बताता है यूपीएससी के बारे में कि भारत का एक संघ लोक सेवा आयोग होगा, और 316 का ये जो पार्ट है ये है 11वां भाग, जो कि बताता है कि भारत के राष्ट्रपति इनका अपॉइंटमेंट करते हैं। अच्छा, यूपीएससी का जो चेयरपर्सन होता है उसकी रिटायरमेंट एज कितनी है? 65 साल, और उसका कार्यकाल 6 वर्षों का होता है। इस टाइम पर यूपीएससी के चेयरपर्सन कौन है? ये है मनोज सोनी। क्या नाम है? मनोज सोनी। यूपीएससी की स्थापना 1926 में करी गई थी। अभी हाल ही में स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड 2023 के लॉन्च किए गए हैं। ये कौन से भारत के दो शहर हैं जो कि सबसे क्लीनेस्ट डिक्लेयर किए गए हैं? तो सबसे साफ दो शहरों की श्रेणी में दो शहर आते हैं, ये है इंदौर और सूरत। और इसमें सूरत नया है, लेकिन इंदौर के लिए कोई नई बात नहीं है। ये लगातार सातवां वर्ष है जब इंदौर भारत के क्लीनेस्ट सिटी में नंबर वन पे है। और ये जो पुरस्कार हैं ये राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा दिए गए। इस बार के स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड जो है इनकी थीम रही आर आर आर. यहाँ पर आर आर का मतलब है, पहले आर का मतलब है रिड्यूस, दूसरे आर का मतलब है रीयूज, और तीसरे का मतलब है रिसाइकिल। यहाँ पर बात हो रही है किसकी? गार्बेज की बात हो रही है, और स्पेशली प्लास्टिक की उसमें बात हो रही है। ये कौन सी राज्य सरकार है जिसने फैसला लिया है कि अयोध्या में अपने नागरिकों को यात्रा कराने के लिए ये एक नई योजना लॉन्च करेंगे, और इस योजना का नाम है श्री राम लला दर्शन योजना। तो इसको छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। छत्तीसगढ़ में अभी हाल ही में नई सरकार बनी है और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं ये हैं विष्णुदेव साई। इन्हीं के द्वारा ये योजना लॉन्च करी गई है। इस योजना के अंतर्गत 18 वर्ष से लेकर 75 वर्ष के लोग एलिजिबल होंगे और हर वर्ष 20,000 लोगों को छत्तीसगढ़ सरकार अयोध्या भेजेगी अपने खर्चे पर रामलला के दर्शन करने के लिए। और आपको पता है ना, 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन होने जा रहा है। अच्छा, छत्तीसगढ़ में गवर्नर कौन है इस टाइम पे? ये गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदन। अभी हाल ही में लोकसभा के कितने सांसद हैं जिनको सांसद रत्न अवार्ड के लिए चुना गया है? तो टोटल 5 ऐसे सांसद हैं जिनको बेहतरीन कार्य करने के लिए अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में सांसद रत्न पुरस्कार से चुना गया है। अब इसमें समझ लीजिए, पाँच में से दो दो सांसद बीजेपी के हैं, एक तो हैं सुकांता मजूमदार और दूसरे हैं सुधीर गुप्ता। इसके अलावा श्रीकांत एकनाथ शिंदे, ये शिवसेना से हैं, इनको भी पुरस्कृत किया जाएगा। इसके अलावा अमोल राम सिंह कोल्हे जो हैं, ये एनसी से आते हैं और कुलदीप राय शर्मा जो हैं, क्या आप बता सकते हैं ये कौन सी पार्टी से हैं? कुलदीप राय शर्मा, ये कांग्रेस से हैं, ठीक है। तो एक कांग्रेस से, एक एनसी से, दो बीजेपी से और एक शिवसेना से, टोटल ये पाँच सांसद हैं। और पहली बार ये जो सांसद रत्न पुरस्कार हैं, इनकी शुरुआत साल 2010 में करी गई थी। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको बताऊँ, भारत के राष्ट्रपति रह चुके हैं जिनको मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद साहब, इनके द्वारा सबसे पहली बार सजेस्ट किया गया था कि हमें सांसद रत्न पुरस्कार देने चाहिए, जिससे कि जो परफॉर्मेंस होगी एमपीज की वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बेहतर होगी। सांसद रत्न पुरस्कार प्रत्येक वर्ष में एक बार दिए जाते हैं। इससे भी बड़ी एक श्रेणी है जिसको बोला जाता है सांसद महारत्न पुरस्कार, यह हर पाँच वर्षों में एक बार दिए जाते हैं। अब मेरा आज का सवाल आपसे है, कोरोना वायरस के जो लगातार वेरिएंट्स आते रहते हैं आप देखते हो, ठीक है, इन वेरिएंट्स का नाम कौन रखता है? डब्ल्यू एच ओ रखती है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है ये जो कोविड के वेरिएंट्स हैं इनका नाम डब्ल्यू एच ओ इनमें से कौन सी भाषा में रखती है? ग्रीक, लैटिन, रोमन या फिर इंग्लिश साइंटिफिक नेम्स के आधार पर। कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखकर बताइए। 2024 के किसी भी एसएससी एग्जाम के लिए या स्टेट एग्जाम के लिए आप एग्जाम इंजन एप्लीकेशन से मेरा बैच अवेल कर सकते हैं। मेरा जीएस जीके का Foundation Batch, जिसमें मैंने history, polity, geography, science, economics, computer और पिछले पाँच सालों के पीवाईक्यूज ये सब कुछ कवर किया हुआ है। या ये आपके लिए पूरे तरीके से एक पैकेज के रूप में है। इस बैच की मदद से आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हो भारत के किसी भी एग्जाम में, यूपीएससी के अलावा। और Static GK का मेरा लाइव बैच चल रहा है, इस बैच को भी आप अवेल कर सकते हैं। अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो S S C G S Guru at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल करिए और अपना कॉन्टैक्ट नंबर लिखना मत भूलिए, ताकि हमारी टीम आपको कॉन्टैक्ट करके जो डिस्काउंट होगा वो अवेल करा देगी। और इसके अलावा आप स्पेसिफिक बैचेस भी अवेल कर सकते हैं, जैसे कि आप सिर्फ हिस्ट्री, सिर्फ पॉलिटी इस तरीके से लेना चाहें तो वो ऑप्शन भी अवेलेबल है। आज की बात यहीं तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।